hemant soren द्वारा पत्नी कल्पना सोरेन और साली सरला मुर्मू के फर्म को माइनिंग लीज आवंटित मामले में हाई कोर्ट में सुनवाई पूरी हो गई है और हाई कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। गौरतलब है कि अधिवक्ता और आरटीआई कार्यकर्ता सुनील महतो की ओर से jharkhand हाईकोर्ट में खान विभाग के मंत्री रहते hemant soren द्वारा पत्नी कल्पना सोरेन और साली सरला मुर्मू के फर्म को माइनिंग लीज आवंटित करने को लेकर याचिका दायर की गई थी। इसी मामले में सुनवाई के बाद jharkhand हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। इस मामले की सुनवाई चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में हुई। खंडपीठ ने दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद सुनवाई पूरी करते हुए फैसला सुरक्षित रखा है। हाई कोर्ट ने याचिकाकर्ता सुनील महतो को निर्देश दिया है कि इसी माइनिंग लीज से जुड़े पूर्व में शिवशंकर शर्मा के मामले से आपका मामला कैसे अलग है, इस पर अगर आप अपनी बात रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। इससे संबंधित जवाब लिखित रूप में देने को कहा है। हाई कोर्ट ने कहा है कि आप अपना जवाब तीन दिन में दायर कर सकते हैं। सुनवाई के दौरान वर्तमान सीएम hemant soren का पक्ष महाधिवक्ता राजीव रंजन और अधिवक्ता पीयूष चित्रेश ने रखा। उन्होंने अदालत को बताया कि सीएम hemant soren पर माइनिंग लीज से संबंधित पूर्व में भी याचिका शिवशंकर शर्मा की ओर से दायर की गई थी। उनकी ओर से दायर दो जनहित याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। ऐसे में समान केस होने की वजह से सुनील महतो की ओर से दायर याचिका को खारिज कर दिया जाए। इस याचिका में कुछ नया नहीं है। इसके जवाब में वहीं प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता राजीव कुमार एवं विशाल कुमार ने बताया कि शिवशंकर शर्मा के मामले में केवल सीएम hemant soren के माइंस लीज का मामला था, लेकिन इस मामले सीएम के माइनिंग लीज के अलावा उनकी पत्नी और साली को इंडस्ट्रियल एरिया में जमीन भी देने का है। अधिवक्ता और आरटीआई कार्यकर्ता सुनील महतो की ओर से जो याचिका दायर की गई है, उसमें अदालत को बताया है कि वर्तमान सीएम hemant soren जब खान मंत्री थे तब उन्होंने अपने पद का दुरुपयोग करते हुए RANCHI के अनगड़ा में अपनी पत्नी कल्पना सोरेन और साली सरला मुर्मू के फार्म को भी माइनिंग लीज आवंटित किया है। उन्होंने अदालत को यह भी बताया कि इन तमाम बातों की जानकारी संबंधित प्राधिकार को भी दी थी, पर उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। यही कारण है कि उन्होंने अदालत का रुख किया है।